राजनीती के शत्रंज की गोटी कब कहां और कैसे फिट बैट जाए किसी को अंदाजा नहीं होता इस खेल में बस जीतने की शर्थ होती है जो खिलारी अपनी चाल से दूसरे को माद दे दे उसे ही इस खेल का असली बादशा माना जाता है बीजेपी में जम्मू कश्मीर सरकार में साजिदार पीडेपी से नाता तोड़ कर राजनीती में अपनी बाश्चाहत का परिचे दिया है और सियासी लिहास से बड़ा दाव माना जा रहा है जानकारों का मानना है कि इससे बीजेपी को बड़ा राजनेतिक फायदा हो सकता है बेशक बीजेपी ने PDP से अलग होने का फैसला लिया हो लेकिन खबर ये भी थी कि अगर बीजेपी महबुबा सरकार से अपना नाता ना तोड़ती तो अक्टूबर महिने तक महबुबा खुद बीजेपी का साथ छोड़ सकती थी लेकिन बीजेपी के सूतरों को इस बात की भलक लग गई थी पार्टी बात पर मन्तन कर रही थी तमाम विचार विमर्स के बाद नरेंदर मोदी और भाजपा द्यक्ष अमिस शाहा ने देश के अठखंडता और राष्टवाद के नाम पर गटबंदन से हटने का फैसला किया बीजेपी का दावा है कि आतंकियों के खिलाब कारवाई में पीडेपी का पूरा साथ नहीं मिल रहा था लिहाजा पीडेपी बीजेपी के खिलाब को एक्षन लेती उससे पहले ही बीजेपी ने अपना मास्टर स्टोक खेल दिया तो वहीं ओप्रेशन ओल आउट को तेज करने के लिहाज से भी ये फैसला बीजेपी के लिए एकदम सटिक है क्योंकि खबरों के मताबिक अगर सितंबर एक्टूबर में पीडीपी बीजेपी से नाता तोड़ती तो बर्बारी की वज़े से ओप्रेशन ओल आउट को तेज करने में कावी दिक्कत आती तो वहीं बीजेपी के इस फैसले को 2019 के लोगसबा चुनाव के नतीजे से भी जोड़ कर देखा जा रहा है